एक चुनाव से दूसरे चुनाव को नहीं देखना चाहिए जंता उसका अपना परड़ाम बताएगी तो जंता के हाथ पे छोड़ देना चाहिए देखिए जब विकास का कोई काम किया जाएगा तो बुराई खोजने वालों के संख्या उसमें रहेगी ना वो भगास सिंग है ना हम भगास सिंग है यह आंदोलन हम पतजिनलों में चलके आंदोलन हमने भी बहुत किये है उनने तो भी एक दिन किया होगा हम तो 40 साल करते ही रहे जिए जो बीरता का वखान करने वाले लोग हैं उनको याद रखना चाहिए कि गिरीज गवतेम का खिला पांदोलन के दर्मियान 135 मामले दर्ज हुए है 135 मामले को जहलते हुए इस अस्थान पर पहुंचाओ तो हम यह प्रशारी करने के देखो मेरे बहादुरी हमने यह करके जीत लिया जो अपने पिता का आस्तिकला सेम के बैसे नहीं ले जा सकते मैं उन्हें क्या कह सकता हूं नमस्कार विराट 24 न्यूज चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ स्वाती आज हम आपको मिलवाएंगे मधप्रदेश विधान सभा अध्यक्ष गरीज गौतम से जो रीवा को तीन बड़ी सौगात देने जा रहे हैं उक्त जानकारी स्री गौतम ने हमारे चैनल हेड रामा नंद पांडे से खास बात चीत के दोरान दी है विधान सभा अध्यक्ष स्री गौतम के दो वर्स का कारिकाल पूरा होने पर चर्चा करते हुए कहा कि उन्होंने पक्ष विपक्ष के बीच समानजस से बना कर सबकी बाते सुनी और सबको अवसर दिया वही 2018 की चुनाब में कौंग्रेस सरकार बनने और कौंग्रेस की जीत को लेकर कहा कि कौंग्रेस इस मुगालते में ना रहे कि जो परिणाम 18 में आये थे उस तरह के 23 में भी आएंगे इसका उदाहरन लोग सभा में कौंग्रेस देख चुकी है श्री गौतम ने विरोधियों पर निसाना साथते हुए कहा कि इस मुगालते पर ना रहे कि 2018 की चुनाब जीत का अंतर कम था तो आने वाले चुनाओं में भी वही रहेगा छेतर की जनता सब जानती है कि किस तरह से छेतर के विकास के लिए उनके द्वारा काम किये गए है हाँ यह जरूर है कि वह अपने काम का प्रचार प्रसाड नहीं करते श्री गौतम ने कहा कि उस बेटे को भी धिकार है जो अपने माबाग की अस्थियों का गंगा में विसरजन अपने दम पर नहीं कर सकता और उन्हें भी जो इस तरह की मदद कर वाह वाही लूटने का प्रयास करते हैं स्री गौतम ने सिमरिया स्डियम नेल मडी अगनी होतरी को हटाने और बसोर समाच के धरने पर प्रसासन की अंदेखी सिमरिया और रीवा विधायक पर लग रहे आरोपों पर भी खुल कर जवाब दिया है स्री गौतम ने बिना किसी का नाम लिये हुए कहा कि जूटे वादेव धष्टाचार को बढ़ावा देने बालों को जनता सवक सिखाएगी विधान सभा अध्यक्ष गौतम ने कहा कि वहरीवाद जिले को तीन बड़ी सौगात देने जा रहे हैं जिसमें काम भी सुरू हो गया है उसमें कन्या विश्विद्याले कैंसार अस्पताल के साथ एक और सौगात महत्वपून है जिन्हें लोग हमेशा याद रखेंगे आए आपको सुनाते हैं हमारे चैनल है ड्रामानन पंडे और विधान सभा अध्यक्ष के बीच हुई चर्चा हमारे शाथ मध्यप्रदेश विधान सभा अध्यक्ष मानने ग्रेश गौतम जी है जिनसे आज हम पिछले विगत दो वर्षों के कारेकाल के साथ साथ उच्छ मध्यप्रदेश की राजनेतिक गद्विधियां और शेतर के बीकाश के बारे में जानना चाहेंगे कि अध्यक्ष की दो वर्ष का कारेकाल लगभग बूर हुआ क्या मानते हैं कि सारे से कारेकाल रहा हुआ और क्या गिना जाए जो चाहते हैं उसकी बात को विधान सभा में रखने का असर पराप्त हो सके मैंने अपनी तरफ से प्रयास किया और मैं ऐसा समझता हूँ कि अपनी और से जो वने प्रयास किया उसमें वने सफलता पराप्त की है अब ये अलग वाइत है कि दोनों पक्षों के बीच में जब बात भी आज जयादा होता है विदान सभा की कारवाईया कम से कम हो जाती है दूर विरंतो अपना प्रहा से ही है कि सामन जसक्ट बैठा करके मिधान सबा का सत्र चलाना उसमें ज़्यादा ज़्यादा लोगों को आउसर देना उनकी बात को आना जिसे जन समस्या का निरा करान हो सके इसलिए मैंसे समस्ता हूं कि ठीप ठाक रहा है लगभग बीस वर्सों से भाजबा सरकार है प्रदेश में आपके कारेकल को अगर छोडें तो पहली बार है कि विपक्ष बहुत मजबूत रहा है जब विपक्ष मजबूत रहता तो निश्चीत है कि तर्ख भी तर्ख भी जादा होते हैं तो ऐसे भी कई मामले आये होंगे जिसमें दिक्कतें होई हो यई ऐसा लगा हो कि साही डंक से करप आई नहीं तो कुछ और ऐसी सितियां हो Cornuke है ऐसा नहीं लगा सारे हमारे भीपकशी के साति भी जो है विदान सभा के भी रीit वह भी अपने जिम्मेदारियों को समझते हैं, विदान सभा एक अलग औलग फ्रョंற की रूप में है। उसको देखा जाता हू हाँ तो यह एक विदायक हता है समझान एक डारियों में रहकर के अपनी बात को कहता है। अब ये एक अलहादा वात है कि जिसके लिए हुग है उसको तो रखने पड़ेगा अब उससे कुछी को असामात होना होना यह सब हो सकता है पर देडिक बिधायक तो चुनकर واका के ऌवथ के लिए प्रदेश के लिए उनकी समझ्याओं रखने के लिए गया तो रखेगा वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है चुनाओ आने वाले हैं दोहजार अठारा की चुनाओ में बीजेपी को हार मेली थी आप बरिश्ट यहां से नेता है क्या लगता है कि जिसरे चुनाओ हार मिली कांग्रेस निश्चित है कि यह डमाडोल है चाहिए वो यात्रा निकाल रही हो चाहिए निकाल रही हो कि हमको बहुत आने वाले समय में सब्सक्राइब क्या लगता है बरिश्ट बीजेपी होने के नाते कि कि इतना फर्क पड़ेगा जो आने वाला दोहजार तेश चुनाओ है कैसे तैयारिया है एक चुनाओ से दूस एक बोट से जीता अगली बार वो बीस अजार से जीता है तो इस तरह के तमाम साइथ इसलिए किसी विधान सभा के बारे में पिछले से लेकर के नए की तुलना करना उचित नहीं होता है क्योंकि प्रड़िणाम है वो अपना दो-तीन तरह से तह होते हैं एक तो जता है कि बर्तवान में परिस्ति किया है सामने चुनाओ लडने की जब इस्थिद्ग बनती है तो कैसी परिस्तित कैसा होती है इस पर भी होता है कि रिजल्ट कैसा आएगा जहां तक काम करने का सवाल है तो सभावी कर जितना Osir मिला है उस औसर में काम करने का भरपूर प्रियास किय क्या है और जंता उसका अपना प्रड़ाम बताएगी तो जंता के हाथ पे छोड़ देना चाहिए जैसे जबलपूर हो गया गौालियार हो गया रीवा हो गया सहडोल हो गया जो की बीजेपी के गड़ थे कांग्रेस जीत हाशिल की क्या लगता है कि जो अपन कारी किये दिखा नहीं पाए बता नहीं पाए या किसी प्रकार का यह ऐसा भी मैंने मांगता क्योंकि सारे चुनाओं की तासीर अलग-अलग होती है पंचायत का चुनाओ अलग होगा नगर नीगम का चुनाओ अलग होगा विधान सभा का चुनाओ अलग होगा लोग सभा का चुनाओ का चुमाओ जीते थे तीन महीने में किसी काम की कलपना नी लिखी जा सकती। इसलिए मैं इसको इस हिसाब से देखता हूँ कि लोग सभा, विधान सभा, नगर निगम, नगर पंचायत, नगर पालिका, पंचायत, सरपंची, जन्दपजिला, सारे चुनाओं की तासीर अलग अलग होती है। उसका कारण बता हैं तो आपको हम, कि विधान सभा लोग सभा की तासीर अलग बिधान सभा में दूसरी तरह का वोट पड़ता है। जवब बने सभांने मोड़ने वाला विशु विदान सभा में हो सकता है पर लोग सभन यह सारे इशू नहीं रहते हैं इसलिएगे सभधानसभा का दूसरा 크리 ऐसा है कि जिस तरह से बाते हैं चहां Casey है उपर से इसलिए काता है कारवाई यह नहीं होती लोगों को संथो बीच में लगने लगता है तो क्या ऐसे कुछ विसेश होना चाहिए कि जो वरश्टा-चार पर भी रोक लगे आपको भी लगता है नहीं वरश्टा-चार में जब तक समाज आगे नहीं आएगा समाज को ही आगे आना पड़ेगा और वो कहने से कई बार फिर बड़ी कड़वी बाते हो जाती है पर मेरा अग्रह यही है कि इसमें समाज के चिंतन की आवश्यक्ता है एक बिप्ति के कार करने से इस तरह का कुछ हो नहीं सकता है और इमानदारी के साथ है दे हम विचार करें तो इसमें और काम की आवश्यक्ता है और काम हो तब जाकर के हलाके तबाम कारवाईयां हो रही है अग्ना होती होती तो 56-56 करोर रुपए एक घर से बरामद हो रहे तो कुछ तो मानिए 50 करोर, 40 करोर, 13 करोर यह नगत घरों से बरामद हो रहे तो कारवाई तो बुरे देश के भीतर हो रही है तरीबा में भी कई वार आरोप लगे है चाहे आपको रानी तलाव दौंदरी करा रहा हो संदरिया के नाम पर रहा हो ब्रिच के नाम पर लोगों की आवाज उठती रही बिपक्षियों की उठती रही कुछ मैसेज जैसा जाना चाहिए कि जाँच हो कारवाई हो तो लोगों को तो लगे कि हाँ जब हम आवाज उठते हैं हम आपके पास जाते हैं तो हमको सामने कुछ आश्वाशन मिलता है नहीं जब देखिए जब विकास का कोई काम किया जाएगा तो बुराई खोजने वालों के संख्या उसमें रहेगी ठीक है ना जैसे हम कोई निव तियार करते हैं तो जमीन को हम खोदते हैं तो गड़ा तो बनाते हैं ना हमारी नजर केवल गड़े में है फजब लुट केवल वही हमें गड़ा क्यों खोदा कोदा केवल वही हमारी नजर रहती है उसमें दिवाल खड़ी होकर के मकान बनने की दरफ गम देखते नहीं रीवा आज से 20 साल पहले और आज दोनों रीवा का खुद आप एक बार घूम करके देख लीजे ना जिस रीवा में हमको चलना मुस्किल था वहां हमने सडको रीवा बने रीवा साहर की बात हम नहीं कर रहे हैं हम वहां सडकों का हमने जाल बना दिया पहले इसी अलाहबाद को जाने के लिए हमको कम से कम 5-7 घंटे लगता था कई बार ऐसा हमीं लोग जाते थे दिल्ली उल्ली तो प्रियाग राज जाने के लिए हमको 4 बजे यहां से निकलना पड़ता था तब प्रियाग राज एक्सפרस को पाने की कोशिज करते थे आज आप रीवा से गाड़ी स्टार्ट करिए बाईपास रतारा में चड़ जाईए और रेलवे स्टेशन ठीक एक घंटा 40 मिनट पर प्रयाग राज रेलवे स्टेशन जाकर के आप खड़े हो सकते हैं यह सड़क बनी मिरिजापूर की तरह आप जाईए पहले 6 गंटे 7 गंटे लगता था जबलपूर आप जाईए आज कल जबलपूर में भपाल जाता था कोरोना टाइम अपने गाड़ी से और यहां से कटनी जहां से दमों की रोड में हम मुड़ते हैं घड़ी लगा करके 75 मिनट में अपन पहुंचते थे कोई कलपना कर सकता था कि 75 मिनट में पहुंचेंगे सड़कों का पूरी तरह से जाल अभी टेनल हमने तोड़ दी है और हमने साट किया है रेलवे को ले जाकर कि सिंग्रवलिक तरफ कर रहे हैं कभी किसी ने सोचा होगे कि बांड सागर का पानी आज खेतों में मारे आएगा हालत यह कितना इस साल वर्सा कम होने के बाद भी अभी जो हम खेतों में देख रहे हैं अभी धान के जब हम भड़ार रख रहेंगे तो फिर मेरे पास अस्थान की कमी हो जाएगी और साइज उत्ता धान भड़ारत का मारे पास जगए नहीं होगी तो पानी आने का सर है तो यह 20 सालों के भीतर बहुत सारा परिवर्ता ने में किया है अब यह एक एक को खोजना की यह हुआ वो तो चलेगा उसके करवाई हैं भी हो रहे हैं करवाई में कोई पावड़ते हैं सरकार में रीवा को बहुत बड़ा शमयधानिक पद मिला आप विधानसाबाद्यक्ष उतने ही आसाएं भी लोगों को बढ़ी हैं ऐसा लगता है कि कुछ ऐसी देन दी जाया है जिसमें लगे कि लोगों को लगे कि हाँ विधानसाबाद्यक्ष जब दो प्रियास बहुत ज जाम कर लिया है अब कुछ जमीन एलोकेशन हो गारा ये बेला बैजनात के पास जमीन भी अपने ढूड़ दी है पचास से कड़के आसपास कलेक्टर सतना काता बाचीत भी हो गई तमाम कारवाईया हो रही है एक हमारी इक्षाई है दूसरी चाहिए है कि नागपूर में इ इदे नागपूर भागता है और मैंने जो अध्यान कराया है उस अध्यान में ऐसा निकल करके आया है कि हमारे यहां से साथ बसे प्रते दिन नागपूर को जाती है मरीजों उनके परजनों को ले करके तेरी साब बस अलग और टेन अलग जा रही है यदि इदिनी बसे जा 40 सवारी भी जा रहे हैं तो वो साथ बसो को मतलब सात्रिकाई 210 हो जाता है माने च्छा से साथ हजार आदमी दवाई के लिए केवल कहां जा रहा है वो आपके वहां जो मैं नागपूर कई वार गया खुद देखा जा करके वहां एक बड़ी समस्या है वो जब मरीज जाते ह हैं वहां पर बस टेंड उतरते हैं तो उनको रुकने की जगह नहीं मिलती है अई दि कहीं एक चोटा सा भी कमरा ले तो एक हजार रुपए एक दिन का लगता है तो मेरे बन की एक्षा थी कि वहां पर एक तरह से कोई अंपी भवन बन जाए जहां पर इस तरफ से जाने वा ले लोगों को 15 रूपए में मिल जाए घाना के वैस्ता हो जाए 20-25 रूपए में खाना मिल जाए दो तीन दिन करके अपना दोवाई करा लें दोवाई करा लें घाना करके लॉट करने जिसा में पर्यास हमारी वहां महार ve सर्कार से भी बाफ थी से है आपने हमारे पत्रभ को पढ़ने की कालिज की कमी है इसलिए विधान सभा में एक संकल्प हम लेकर आए थे हमारे विधाय के ले आये थे आम इसको पास कराना चाहता था कि कम से कम एक कन्या इंवस्टी जो अभी तब हमारा महां भी दिया लाए एक इस तरह की कोई इन्वस्टी मिल जा है हमको तो बड़ा सारा गाम हो सकता है, यह दो तीन इक्षाएं थी, अब देखिए क्या इस सर्क मालिक है क्या हो सकता है? अब जो आए तो बोले कि गुड़ो बाले कहते हैं कि मैं दोसे मेरी रीवा की समस्या नहीं है, यह पूरे जिले की है, क्योंकि हर जगा सुवर पालक है, और यह जो यह कोई मर जाया, इस मर्ज के भीतर सारे सुवर पालकों के सुवर मर रहे हैं, तो इनको तो ब्याकाश प्र मरिया में अंदोलन चला ता 15-20 दिन कोई नहीं गया, इनके पास कोई नहीं गया, बीस दिन से बैटें कोई अधिकारी तरह ही पहुचता सुनने के लिए, नहीं वो राजनीत कारणों में दो चीजें गड़बड़ी हो सकती हैं, जैसे से मरिया में एक तहसील दार को उटान में अंदोलन हमने भी बहुत किये हैं, उनने तो भी एक दिन किया होगा, हम तो 40 साल करते ही रहें, अंदोलनों के दर्मियान से होता ये कि जब किसी अधिकारी के खिलाब इस तरह के अंदोलन चलते हैं, उस दर्मियान हटाना थोड़ा प्रसासन को मुस्किल होता है, अब म आदी बैट गए हटा लो, एक आदी बैट गए हटा लो, तेके वल हटाने का काम चलता रहेगा, तो उसमें जो जापन उनके आया हैं, उस पर विशार किया जा रहा है, जैसा लगता है, कि बाकई में ये चीजें गड़बर हुई हैं, तो निश्चे तो पकर रही होगी उस परिवार ने ऐसा गलत किया था, अब ही वकील है, हत्या के लोग में बड़ी हो जाते हैं, साक्ष नहीं मिलते हैं, साक्ष का अधार पर होता है, ये जो प्रसासन के इस तरह से दिखाना, प्रचार प्रसार करना की हम इस तरह से काम कर रहे हैं, जिसके कारण से मात दे रहे दिकास नहीं हो रहा, ये क्या दिखाने की प्रसार है, दर है कि आने वाले समय में भी जो आपने कहा की अठारा के बाद अप्तेज का है, या ने तो मुझे जानकारी नहीं है, कि क्या मामला है, मैं इमानदारी से आप कहता हूँ, मुझे कता ही जानकारी नहीं है, पर जो आ 16 का आज ये जो बीरता का वखान करने वाले लोग हैं उनको याद रखना चाहिए कि गिरीज गुतेम के खिला पांदोलन के दर्मियान 135 मामले दर्ज हुए है 135 मामले को जहलते हुए इस अस्थान पर पहुंचाओं और ऐसे मामले नहीं कि 107 सोरा से हम एक तो पहले 107 सोरा काय को आज वह में वो हो गए तो हम यह प्रशारित करने के देखो मेरे बहादूरी हमने यह करके जीत लिया तो एक किससा है ज़्रा सुन लीजए इसको चुनानी किया हुछ सकता है मैं किसी के बार और eben नहीं कहा हुँ इनिक जर्नल आपको उता हुए एक राजा का कववा होत लगता है कि रजवा गरीब मोड टोपी ले गया राजा गरीब है मेरी टोपी ले गया तो जब ये हल्ला मचाने लगा तो राजा ने टोपी वापस कर दिया उसको बिले जा बड़ा हल्ला कर रहा तो जब दे आये तो कहता रजवा डिराल मोड टोपी देगा राजा वह डर ग तो अस्तिकलास पहुंचा कर हम बहुत विकास कर रहे हैं। अपनी चीजें क्या बागई प्रचार प्रशार में लोगों को बास जानकारिया नहीं जा पाती कि लोगों को मदद कर रहे हैं, इस वास के लिए उप्चार कर रहे हैं। इसके लिए कोई काम राजनीत के लिए नहीं करता हूँ, न बोट के लिए करता हूँ, इसलिए कोई एक रुपए दे करके पचास हजार का परशार करता होगा, और मैं एक लाग दे करके एक रुपए का परशार नहीं करता हूँ, जनता गुपर छोड़ देना चाहिए अपने को और इसको इस तरह से हम कोई एहसान करते हैं तो उसको परचारित करके वह एहसान नहीं रह जाता हूँ तो भी बोट के बदले है ऐसा कहो कि बोट का हम दे रहे हैं तुमको हमको वोट करो, मर गया फिर दूसरा मैं एक अपनी लोर करना चाहता हूँ मैं खास गरीबों की बात नहीं करता हूँ पर जो अपने पिता का अस्तिकलस सेम के बैसे नहीं ले जा सकते मैं उन्हें क्या कह सकता हूँ कुछ नहीं कह सकता हूँ के बले ही कह सकता हूँ कि तुम ऐसा कर सकते हो तो मैं तुम्हें यदि हमारी पीता ने हमको जन्म दिया हमारी माता ने हमको जन्म दिया जन्म देने के बाद उनका अंतिम संसकार मैं किसी से दया पर लिए हुए पैसे से करना चाहता हूँ तुम्हें ऐसा कर सकते हो तो तुम्हें मुझे कुछ नहीं कहाना